यह कहानी हंगरी की महरानी एरजबन पथोरी की है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो इनुसेंट और वर्जिन लड़कियों को मार कर उनके खून से नाया करती थी ताकि वो हमेशा खुब सुरत और जवान बनी रह सके लेकिन यह पूरा सच नहीं था क्या पता इसके कुछ अ राजजी का वारिस पैंदा करने का आदेश दिया गया था कहानी कई साल आगे चली जाती है जहां हंगेरियन्स को मुस्लिम्स के खिलाफ युद में लड़ते भी दिखाया जाता है और उनको युद में विजय प्राप्त होती है इस मूवी को थ्री पार्ट्स में डिवाइ और उसे इनके लिए पेंटिंग करने के बन ले रिया किया जाएगा उसके बाद फैरेंग और काउंटेंस इंटिमीट होकर जीत का जर्शन मनाते हैं उसके बाद हम इस्तवान को देखते हैं जो उस पेंटर के साथ जबलों से फूल ले कराया था ताकि वो अपनी पेंटिं लेकिन फैरेंग उसकी बात नहीं मानता काउंटेंस के चिलाने की बज़ा से उनका डॉग फैरेंग पर हमला कर देता है और नेक्ट सीन में हम उस डॉग को बिस्तवा मरावा पाते हैं और काउंटेंस का भी मिस्कारेज हो गया था फैरेंग वहां से जा चुगा था और घर का सेरापती थूर्जों काउंटेस के बारे में बाकी स्यनिकों से बात कर रहा था कि काउंटेस चैसे औरत के लिए कुछ भी करेगा वो है ही इतनी कुपसूरत थूर्जों को काउंटेस पर क्रॉष है और उसे पाना चाहता है वहां वो पेंटर मार्या की पेंटिंग बना रहा था मार्या उस पर चड़ने लगती है पींटर सब्सक्राइब काउंटेस आ जाती है और मा या पीछी की दरवारे से भाग जाती है अगली दिन काउंटेस अपनी पेंटिंग बनाने के लिए तयार होती है लेकिन पींटर कहता है उसे पींटिंग के लिए मैकेट मॉडल चाहिए कपड़ों में उसे कर्फस नहीं दिखते काउंटर कहती है एक अच्छी वुरत किसी को अपना शरीर नहीं दिखाती यहां तक है अपने हजबन को भी नहीं पिंटर एक पिल्ड के नीचे से एक स्कल उठाता है कहता है कि वो कुछ भी पिंट नहीं कर सकता जब तक उसे पता ना हो कि वो क्या पिंट करने जा रहा है तब ही उसे एक सांप आकर दस लेता है काउंटर्स उसको अपने परसनल हوسपिटर में इलाच ले ले जाती है, जहां उसका जहरण निकालने के लिए जहर द् off का इस्तमाल किया जाता है, अगले सीं में हम मारिया को काउंटर्स के साथ देखते हैं, जहां मारिया बताती है कि उसके साथ कुछ लोगों ने रेप किया था, Countess उसका नाम पूछती है, मार्या बताती है उनमें से एक की मातियों का निशान था, Countess समझ आती है कि वो थुर्जो है, मार्या बताती है उसके रूम में रोज कोई न गुसा आता है जिसमें से इस्तवान भी एक है, Countess Mariya को उसकी सेफटी के लिए एक कैची देती है Countess painter के साथ अपना time spent करने लगती है उसे अपने विशार समराज्य दिखाती है और फिर वो अपने मरे हुए बेटी की painting बनाने को कहती है जिसे उसने आज तक बर्फ के सिली में रखा हुआ था वो उसे एक दिन का समय देती है क्योंकि कर वो इस बच्चे को मिर्टी में दफना देगी उसने आज तक अपने मरे हुए बच्चे को इसली नहीं दफनाया था क्योंकि उसके पास कुछ आप्शन नहीं था उसकी यादों को सजोय रखने का लेकिन अब पेंटर उसकी पेंटिंग बना का उसकी यादों को हमेशा उसके पास रख सकता है वो से नाम के तौर पर अपने एक रिंग देती है पेंटर उस बच्चे की पेंटिंग बनाने लगता है लिएकि वो किसी की आवाज से डिस्ट्रैक्ट हो जाता है जिस वज़े से वो पेंटिंग वहां रखी मुंबत्य की लौ से जल जाती है और हम देखते हैं कि दो बंदी जेल से भाग गई है काउंटेस उस पेंटर पर पेंटिंग पूरी ना कर पाने की वज़ा से काफी गुस्सा होती है काउंटेस अपनी अंकल के पास आती है जीतेगा वो आपके साथ डांस करेगा लेकिन पेंटर थुर्जो को चैस में हरा देता है काउंटेस थुर्जो से कहती है तुम्हें और प्रैक्टिस की जरुवत है काउंटेस पेंटर के साथ जाने लगती है फैरंक के दुखी की बजह से काउंटेंस काफ़ी दुखी हो जाती है और फिर वो पिंटर को उसे किस करने को गहती है और उसके सामने अपने सारे कपले उतार दीती है पिंटर बाद में उसकी नैकेट पिंटिंग बनाने लगता है पेंटर कहता है एक दिन सब बता जाएगा लेकिन पेंटिंग में बनी जहरी हमेशा वैसे ही रहेंगी पेंटर काउंटेस को उसकी पेल स्किन के बारे में बताता है काउंटेस कहती है वो बिमार है इसलिए उसकी स्किन पेल हो गई है उसका खुमन में कुछ गरबर है अगले दिल लोगों को इस्तवान के लाश मिलती है और उन्हें लगता है ये किसी वेंपायर का काम है लेकिन काउंटेस समझाती है इस्तवान को मारिया ने उसी कैची से मारा है जो उसने उसे दी थी शायद कल इस्तवान मार्या के रूम में आया हो और उसके साथ फिर से रेप करने की खोशिश की हो काउंटेस उस पिंटर को इस्तवान की बॉडी पर एक्सपेरिमेंट करने को कहती है ताकि वो हुमन बॉडी को अच्छे से समझ भाए मार्या कुंदूर को साथ में देख लेती है अगले सीन में वो पिंटर के पास आती है वो सोया हुआ था मार्या कहती है कि काउंटेस वेंपायर है और उन्हें यहां से भाग जाना चाहिए वो काउंटेस की देवी अंगुठी जो वही रखी हुई थी उसे पहन लेती है और भागने लगती है लेकिए वो पकड़ी जाती है उसे काउंटेस के सामने लाया जाता है और काउंटेस अपनी रिंग उसके हातों में देखती है Countess पूछती है उसे यह रिंग कहां से मिली मार्या जूट कहती है कि Painter उसके लिए Obsessed है और कल रात उसके रूम में आया था और साथ में भागने के लिए कह रहा था Countess से बच कर मार्या किड़की से भागने लगती है लेकिन उसके पेरफिस है जाती है और वो गेर कर मर जाती है काउंटस पेंटर को अवाइट करने लगती है पास दिन गुजर जाते है पेंटर उसके पास आता है और उसे इग्रोर करने का रिज़र पूछता है काउंटस कहती है कि तब दो के बाज हो पींटर उसे मिलाने की कोशिश करता है और कहता है उसे लगा था कि पींटिंग इसके लिए सब कुछ है लिकिन अब उसके लिए काउंटेस है सब कुछ है जिसके बिना वो नहीं रह सकता तब ही उन्हें फैरंग के आने के आवाज आती है फैरंग को मेट से पता चलता है कि का इसलिए वो खीड़की के रास्ते बैट्रूम में आ जाते हैं और दोनों प्यार करने लगते हैं तब ही फैरंग को पिंटर का स्केच कांटेस की नोटबुक में मिलता हैं कांटेस कहते है कि वो उस पिंटर को दुबारा नहीं दिखना चाहती उसे अब यहां से भीज दो फैरंग को कांटेस की बाते हैं अजीब लगती हैं अगले दिन उनके महल में जेशन होता है फैरंग को पिंटर की हाथ में कांटेस की रिंग दिखती है अब बकल में बैटा थो जो फैरंग को बताता है कि Countess Painter के सामने Naked Painting वर माती थी यह सुन तो फैरंग को गुसा जाता है और वो उन दोनों को साथ में Imagine करने लगता है और वो फैरंग को मारने के लोगता है लेकिन थो जो उसे सब्र करने को कहता है और फिर वो उसकी ड्रिंक में जहर मिला देता है और वो ड्रिंक फैरंग उस पेंटर को पीने के लिए देता है लेकिन पेंटर से पहले Countess उस ज्रिंक को पे लेती है और जहर का असर तुरंथ होने लगता है फैरंग दर्वूलियन नाम की एक विच को बनाने का अदेश देता है उस विच के इलाज से एक हफ़ते बाद Countess को हूश आ जाता है और उसे पता चलता है कि पेंटर को जेल में डाल दिया गया है Countess उस विच और अपनी मेट के साथ जेल की दिवार को चोरिची पे तोड़ कर अंदर आती है और उसे जूनने लगती है लेकिन उन्हें पता चलता है कि पेंटर जेल से भाग गया है Countess को काफी दुख होता है कि पेंटर ने ये भी देखने का वेक नहीं किया कि वो जिन्दा है या मर गई विच उस से कहती है कि तुम बिमार हो लेकिन वो उसके ब्लट को अच्छा कर सकती है वो उसे उतनी एक उपसूरत और जवान बना सकती है जितनी वो उन पेंटिंग्स में लगती थी डायन Countess को एक बेटा और शाश्वत सुन्दर्ता देनी का वादा गरती है लेकिन उसके लिए उसे प्यार और रेपुटेशन का बली दान दीना होगा और अगरे 10 साल तक वो एक खुशाल जीवन जीएगी उसके बाद पार्ट टू श्रू हो जाता है जिसका नाम है दरवूलिया जो उसे विच का नाम है और कहानी 10 साल आगे चले जाती है जहां हमें बताया जाता है कि काउंटेस अप पूरी तरह से उस चुड़ेल के कबजे में थी उसकी दो बेटियां और एक बीटा हो गया था और तब यह में पता चलता है कि महल की मेंट्स किसी रीजन से मारी जा रही थी सबको लगता है कि यह प्लेक की बज़ा से है लेकिन उसकी बेटी को पता था यह सारे काम उसके मा के है काउंटेस उन बोडिस को अपने महल के बागीचे में दफना देती थी और फिर हम काउंटेस को एक खोन से वारे टब में बैटे वे देखते हैं युद में फैरंग चख्मी हो जाता है और उसे वापस महलाया जाता है जहां बही चुड़ाल उसका इलाज करती है लेकिन वो जानता है कि अब बुड़ा हो गया है और युद नहीं लड़ सकता इसलिए वो खुद को अपने ही तलवार से मा डालता है अपने पती फैरंग की मित्यों के बाद शड़ेंद कारीश थूर्जो काउंटर्स के साथ जाला करता है और कहता है कि फैरंग नी मरने से पहले उसे वेस्ट स्टेट की लेग का अधिकार सभाब था लेकिन काउंटर्स केहती है फैरंग नी वसीयत में ऐसा कुछ भी मैंशन नहीं किया है थूर्जो कहता है आपको एक सोलजर की बातों पर इस तरह से शक नहीं करना चाहिए काउंटर्स केहती है किसी और को जाके बेवकूफ पनाओ थूर्जो तब काउंटर्स और के अफैर के बारे में अनाप शना बखना शूर कर देता है जिसका काउंटर्स उसे थपर मार देती है थूर्जो गुस्से में वहाँ से चला जाता है थुर्जो की girlfriend काउंटेस को सबक से खाने के लिए थुर्जो की मदद करने का प्रस्ताव देती है इसके तुरंत बाद राज्य में एक सिर्कटी लाश मिलती है जो किसी औरत की थी काउंटेस से पूछा जाते है कि क्या होगी कोई मेड मिसिंग है काउंटेस कहती है वो पता करीगी वहाँ जो drink काउंटेस पी रही थी उसमें कोई कुछ मिला रहा था जब एक मेड काउंटेस के बाल बना रही होती है गलती से कैची काउंटेस की skin पर टच हो जाती है और गुस्से में काउंटेस उस मीट की चाकू मार कर हत्या कर देती है दारवुलिया को पता चलता है कि कोई हैलोसिनोजैनिक मश्रूम काउंटेस की ड्रिंक में मिला रहा है जिस वज़ा से उसे कुछ भी याद नहीं रहता इस सबका जिमेदा काउंटेस उसे चुड़ेयल दार वुलिया को मानने लगती है और उसे मैहल से निकाल देती है थुर्जो और उसकी पतनी दुरुलिया को पकर कर उसकी चीप कार देती है और काउंटेस को उसके खिलाब भरकाने लगती है वो चुड़या मनने से पहले जेल की दिवाया पर खून से थुर्चो का नाम लिखती है, काउंटेस उस चुड़या से मिलने जाती है और दिवाया पर थुर्चो का नाम लिखा हुआ दिखती है, काउंटेस थुर्चो से बदा लेने की कसम खाती है, वहाँ थुर्चो नौकर को उनके अपरादों के लिए माय डाला जाता है, जिन्दा जला दिया जाता है, और कांटेस को कैद कर लिया जाता है, अपने बीटे से अलग होने से निराश होकर वो अपने बिस्तरबर लेट जाती है और एक बजन गाना शूर कर देती है, मुबत्तियों से आके मुझकी मोगों में घर लीती है, उसके मृत्यू के बार में सुनकर तुर्जों एकसप्ट करता है कि एक बार फिर से मद वो कदम उठाया जिसकि उसने कम से कम उमीद की थी और इस तरह से Countess जीत गई थुर्जर लाश्ट में एकसेप्ट करता है कि वह हमेशे उसे प्यार करता था और करता रहेगा और ये मुवी यही पर खतम हो जाती है सो दोस्तों अगर आपको आज की मुवी का एकस्प्रेमेशन पसंद आया हो तो कमिल बॉक्स में लिए के जरूर बताएगा मिलते हैं नेक्स्ट मीडियो में